हेलो दोस्तों, वेलकम टू Aditi's Mom. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। आज के वीडियो में मैं कोई भी makeup प्रोडक्ट के बारे में रिव्यू नहीं शेयर करने वाली हूँ। आज शेयर करूंगी एक makeup टूल के ऊपर अपना रिव्यू, और ये मेरा फर्स्ट एंड फर्स्ट इम्प्रेशन होगा और मेरा फर्स्ट यूज़ भी होगा। आ, अगर आप लोग को कोई भी ऐसे जन है जो कि beauty blender लेना चाहते हैं तो ये वीडियो आई थिंक आप लोगों के लिए परफेक्ट रहेगा। तो ये है आज का हम लोग का प्रोडक्ट जो कि लैक्मे का एक double dual uses master makeup tools है, जो कि डुअल साइडेड makeup blender है। तो कुछ इस तरह का आता है और मेरा मेरे पास जो ब्लेंडर सब था वो बहुत पुराना हो चुका था, तो मैं सोच रही थी कुछ ब्लेंडर ले लूँ एक। तो ये मुझे ज़्यादा एमआरपी नहीं पड़ा था, ये है थ्री नाइन नाइन यानी कि फोर हंड्रेड रुपीज़ है और एक ही पीस का makeup blender है। तो सोची कि लैक्मे ब्रांड का मैंने कभी यूज़ किया नहीं है, तो एक बार इसको ट्राई करके देखते हैं। और ऑफलाइन स्टोर से ही मैंने इसको लिया हुआ है, तो काफ़ी ज़्यादा मुझे ये क्यूट लगा, तो सोची कि एक बार ट्राई करके ही देखती हूँ और मैंने ये लिया हुआ है। तो इसको मैंने कभी यूज़ किया नहीं है, आज फर्स्ट टाइम यूज़ करूँगी और इसका क्या है कैसे है सारा कुछ आज आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। तो आई थिंक ये वाला वीडियो भी आप लोगों के लिए हेल्पफुल होगी। अगर कोई चाहते हैं makeup blender लेना तो ये वीडियो को ज़रूर पूरा देखिए। अगर आपको हेल्पफुल लगे तो लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और इसका पैकेजिंग कुछ इस तरह का आता है। लैक्मे का ये कार्डबोर्ड का पैकेजिंग में ऊपर में चारों ओर आपको इंस्ट्रक्शन मिल जाएगा कुछ ना कुछ। और सबसे पहले तो ये फ्रंट साइड में आप देख सकते हैं लैक्मे एब्सोल्यूट का है ये makeup मास्टर टूल, जो कि डुअल साइडेड makeup blender है। और साइड में ये आपको how to use का इंस्ट्रक्शन मिल जाएगा। यहाँ पे ये यहाँ पे मेन पॉइंट लिखा है कि आप फ्लैट साइड और फ्लैट साइड और राउंडेड साइड को आप लार्ज एरिया के लिए makeup को blend करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। और सबसे बढ़िया बात मुझे ये स्पॉन्ज का ये लगा है कि इसको आप आइदर वेट करके भी यूज़ कर सकते हैं और ड्राई कर, ड्राई रहे तब भी यूज़ कर सकते हैं। ये दोनों के टाइम में भी परफेक्टली आपको फिनिशिंग दे देगा। तो ये मुझे एक टेस्ट करने वाली बात लगी है। हम देखेंगे इसके ऊपर बात करके और इसको कैसे यूज़ करना है। आफ्टर यूज़ आप इसको जेंटली माइल्ड सोप या वाटर के साथ आप क्लीन कर सकते हैं। ट्विस्ट नहीं करना है, ना ही स्क्रैच करना है, बिकॉज ये स्पॉन्ज जो है वो टूट सकता है। और इसके अंदर एक ही क्वांटिटी है और बाकी इसका और कुछ इसमें बताने वाली चीज़ है नहीं। तो चलिए फिर हम इसका इनर देख लेते हैं। और ये कुछ इस तरह का पैकेज में आया है और बाहर में भी रेड कलर का है, अंदर में भी मुझे रेड कलर का ही ब्लेंडर मिल गया है।
और ये ज़्यादा कुछ प्रोटेक्शन नहीं है, बट एक पॉलीथीन के साथ प्रोटेक्ट होके आया है, जो कि वो भी खुला हुआ है। और इसमें भी स्पंज में भी आई थिंक आपको विजिबल नहीं हो रहा होगा, बट यहाँ पे भी लैक्मे एब्सोल्यूट का लोगो लगा हुआ है। आ, तो ऐसे में तो ये का फील करने में काफ़ी ज़्यादा स्पॉन मतलब स्पॉन्जी लग रहा है और इसका जो टेक्सचर है काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है। आ, तो नहीं पता ये ड्राई में कैसे काम करेगा और वेट में कैसे काम करेगा। तो चलिए हम आज कुछ ट्राई करके देखते हैं। और प्रोडक्ट का क्लेम करना है कि ये प्रोडक्ट को एब्जॉर्ब नहीं करेगा, मतलब बहुत तरह की स्पंज होती है जो कि आपका कोई भी foundation या बीबी क्रीम कुछ भी अप्लाई करें उसको काफ़ी वो सोक कर लेता है। तो इसको हम ट्राई करके देखते हैं। तो अभी मैंने अपने फेस को क्लीन कर लिया है एंड हल्का सा मॉइस्चराइजर और प्राइमर अप्लाई कर लिया है। तो हम अभी कुछ डाल के हम देखते हैं blend करके। तो मुझे एक रिक्वेस्ट भी आया था, तो सोची मैं कि दोनों वीडियो को एक साथ ही क्यों ना दिखा दूं। और मुझे रिक्वेस्ट आया था कि मैंने जो newlaunch ये लैक्मे का एब्सोल्यूट लुमिनस स्किन टिंट का जो रिव्यू शेयर किया हुआ है ना, उसका आ, कि मुझे रिक्वेस्ट ये आया था कि मैं इसका beauty blender के साथ इसको blend करके दिखाऊं कि ये कैसे हो रहा है। तो सोची कि चलिए मुझे ब्लेंडर भी ट्राई करना है और इसका भी रिक्वेस्टेड था वीडियो, तो दोनों को आज ही कंबाइन कर लेते हैं। तो आज हम इसको blend करके अपने स्किन पे देखेंगे। उससे पहले अपने बाल को थोड़ा सा कर लेती हूँ ताकि वो मुझे डिस्टर्ब ना करे ब्लेंडिंग के टाइम में। तो चलिए दोस्तों हम इसको फटाफट से अप्लाई कर लेते हैं। और इसको मैं कुछ हाथ वाथ में लेके अप्लाई नहीं करती हूँ, डायरेक्टली इसको मैं अपने फेस पे ऐसे ही लेकर के अप्लाई कर लेती हूँ। तो इसको हम फटाफट अप्लाई कर लेंगे। और जो इसको ब्लेंडर के साथ तो हम blend करके देखेंगे ही, बट उससे आ, भी एक चीज़ हम ट्राई करेंगे कि जो ब्लेंडर क्लेम किया है ना वेट एंड ड्राई, आप कुछ भी इसका यूज़ कर सकते हैं, तो उसका भी हम आज ट्राई करेंगे कि कैसे वो वेट वाला में कैसे रिजल्ट दे रहा है, फ्लॉलेस आ रहा है कि नहीं, और ड्राई में भी वो कैसे हम लोग को रिजल्ट देता है। तो इसको हम बहुत ही अच्छे से लगाएंगे because ये कवरेज नहीं देता है, इस वजह से हमको उसका थोड़ा सा ज़्यादा अमाउंट में हमको लेना पड़ेगा। अगर इसमें पता नहीं चला तो don't very, मैं इसके ऊपर foundation अप्लाई करके आप लोग को दिखा दूंगी, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट ये रिक्वेस्टेड था, इस वजह से मैं सोची कि इसका क्या ही सेपरेट वीडियो डालूं, इसी के साथ ही डाल देती हूँ ताकि स्पंज का भी रिव्यू हो जाएगा और इसका भी पता चल जाएगा कि ये अच्छे से काम कर रहा है कि नहीं। और मैंने इसको देखिए डॉट डॉट फॉर्म में पूरा स्किन पे बहुत ही अच्छे से अप्लाई कर लिया है।
कहीं पर भी मैंने छोड़ा नहीं है इसको, बहुत ही ज़्यादा अमाउंट में अप्लाई कर लिया। अब हम सबसे पहले इसका ड्राई साइड को देख लेते हैं और हम ये मैं लेफ्ट साइड में इसका ड्राई वाला मतलब स्पंज को ड्राई रह के ही करके देखती हूँ blend कि ये क्या कर रहा है, कैसे हम लोग को फिनिश दे रहा है, ठीक है। तो फटाफट से मैं इसको blend कर लेती हूँ। और ये देखिए, ये ना आ, बिल्कुल भी makeup को सॉक नहीं कर रहा है, जो भी है इसके ऊपरी लेयर पे रह जा रहा है और ये बिल्कुल क्लियरली विजिबल हो रहा है, आप देख सकते हैं। ये प्रोडक्ट को लिटरली अंदर में उसका एब्जॉर्ब नहीं कर रहा है ये। तो ये मुझे एक बहुत ही अच्छा चीज़ लगा है। फिर भी हम इसको वेट करके देखेंगे कि इसका क्या रिजल्ट आता है। और आप ये देख सकते हैं कितना फ्लॉलेसली ये मुझे एक ग्लो दे रहा है अपने फेस को। बिल्कुल भी बिल्कुल भी ये स्पॉन्ज जो है एब्जॉर्ब नहीं किया है। और जो हम लोग का लुमिनस वाला है ना, वो कितना अच्छे से हमको एक हल्का सा ग्लो दे रहा है विदाउट foundation. बहुत ही अच्छे से ये मुझे ग्लो दिया है। कवरेज नहीं है उतना, अगर हाँ लो टू मीडियम कवरेज हम बोल सकते हैं, बट उतना कवरेज नहीं है। अब हम इसको वेट करके देखते हैं। और वेट करने के लिए मैंने यहाँ पे एक बॉल पे पानी ले लिया है और इसको मैं डिप करके वेट करूँगी। और इसका साइज़ देखिए कितना बड़ा हो जा रहा है इमीडिएटली। ये बहुत ही इजीली वाटर को भी एब्जॉर्ब कर रहा है। काफ़ी ज़्यादा बड़ा हुआ है इसका साइज, मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए दोस्तों, अभी हम इसको स्क्वीज कर लेंगे एक्स्ट्रा वाटर को। मैंने बहुत ही अच्छे से इसको निचोड़ लिया है। और ये देखिए इसका साइज कितना अच्छे से और कितना बड़ा हो गया। अपने हाथ पे पानी लगा हुआ है, इसको पोंछ देते हैं। और इसमें देखिए अभी और कुछ भी पानी नहीं गिर रहा है। तो हम इस साइड में ड्राई वाला में किए थे, अभी हम इधर करके नहीं तो देखेंगे। सेम साइड में करने से भी कोई प्रॉब्लम नहीं है।
तो मैं फटाफट इसको भी blend कर लेती हूँ। और मैं आपको यहाँ पे और एक चीज़ बताना चाहूँगी दोस्तों, ये जो लुमिनेट टिंट है ना स्किन वाला क्रीम, ये बिल्कुल भी थोड़ा टाइम अगर फेस पे रहे भी ना तब भी ये ड्राई नहीं हो रहा है। कुछ वाइट का छोड़ने जैसा नहीं दिखता है, जैसे इसका foundation दिखता है ना वैसे ये नहीं दिख रहा है। देखिए बहुत ही इजीली blend भी हो जा रहा है पूरा हर जगह पे। और आप ये देख सकते हैं दोनों साइड में बहुत ही इक्वली ये blend हो चुका है। और आप ये देख सकते हैं दोस्तों कितना कितना एफर्टलेसली ये पूरा स्किन पे मेरा blend हो चुका है। और मुझे थोड़ा सा भी पता नहीं चला कि आ, मैं ऐसा कुछ अप्लाई की हूँ, हैवी हैवी फील नहीं हो रहा है मुझे मेरे स्किन। बहुत ही मॉइस्चराइज़र अप्लाई करने के बाद जो फीलिंग आती है ना वही आ रही है। तो मुझे ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। आप लोगों को कैसा लग रहा है प्लीज़ कमेंट करके बताइए। और जो लुमिनेट क्रीम मुझे रिक्वेस्ट आया था ना दोस्तों, ये बिल्कुल भी हाई कवरेज नहीं देता है और beauty blender के साथ भी इसको आप blend कर सकते हो बहुत इजीली। कुछ भी ये प्रोडक्ट जो है आपके स्पंज एब्सॉर्ब नहीं कर रहा है। दूसरा स्पंज के बारे में तो ऑनेस्टली मैं नहीं बता पाऊंगी। ये वाला स्पंज जो है मैंने बाय करके मुझे बहुत ज़्यादा हेल्प मिला है, क्योंकि ये बहुत ही बहुत ही सॉफ्ट है, स्मूथ है और अपनी स्किन को भी कहीं पर भी foundation या फिर कुछ भी आप अप्लाई करेंगे ना हम, तो ये बिल्कुल ही फ्लॉलेसली बिना प्रोडक्ट को वेस्ट किए ये blend कर देगा। तो मुझे ये वाला बहुत अच्छा लगा है। कोई भी अगर आप firstly first time beauty blender का यूज़ कर रहे हैं तो आप इसके साथ जा सकते हैं, आपका makeup जो है ख़राब नहीं होगा। बहुत ही अच्छा और फ्लॉलेस लुक आप क्रिएट कर सकोगे, चाहे वो बिगनर्स हैं या फिर हाँ, कोई भी प्रॉम्प्ट क्यों ना हो, आप इसके साथ एक बार ट्राई करना तो बनता ही है। मैं ये कोई प्रमोट नहीं कर रही हूँ, बस मुझे मुझे लेना था, मेरा makeup जो ब्लेंडर सब है वो ख़राब हो चुका था, तो मैं सोची कि इसको ले रही हूँ तो आप लोगों के साथ वीडियो डाल दूँ। और ऑनेस्टली मैं आपको बताऊँ ना, अभी मैं अपने हाथ पे भी देखिए कुछ भी नहीं है, और इसको अगर मैं ऐसे ही अपने हाथ से भी करूँ तो कुछ मतलब ग्लिटरी हल्का हल्का पार्टिकल जो है वो निकल रहा है। अदरवाइज फेस जो है ना बहुत ही ग्लो लग रहा है, बहुत ही ग्लोइंग सब है। तो मुझे ये क्रीम बहुत पसंद है। और जिस वजह से कि वीडियो स्पंज क्या है रिव्यू का, तो मैं इसके बारे में बात करूँ, ये मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा है दोस्तों। आप लोग ज़रूर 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 ट्राई करके देखिएगा, आप लोग को भी ये पसंद आएगा, खास करके बिगिनर्स। आप लोग को मैं बार बार बोल रही हूँ, आप इसको ज़रूर ट्राई करिए। अगर कोई भी makeup ब्रश लेना चाहते हैं या ब्लेंडर, तो ये beauty blender के साथ आप अपना शुरुआत करिए, आप लोग को काफ़ी ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो चलिए फिर, ये वीडियो बहुत ही छोटा सा था और बहुत ही क्यूट सा इन्फॉर्मेशन के साथ था।
तो आई थिंक कि आपको ये वाला अच्छा लगा होगा। और हाँ, प्राइसिंग के हिसाब से अगर मैं ब्लेंडर के बारे में बात करूँ तो ये लॉन्ग लास्टिंग रहेगा, क्योंकि कोई कोई ब्लेंडर होता है ना उसका स्पंज को आप छू के ही जान देंगे कि ये उसका ऊपर लेयर जो है वो टूटता जाता है इमीडिएटली। तो ये ऐसा नहीं है, बहुत ही हाई अच्छी क्वालिटी की स्पंज है, बहुत ज़्यादा स्पंजी है और स्मूथ है, जो कि आपके makeup को ख़राब नहीं करेगा। तो आई थिंक कि आपको इसके साथ एक बार जाना ज़रूर चाहिए। तो ठीक है दोस्तों, ये वाला वीडियो को आज हम यहीं पे रखेंगे। अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अपने फ्रेंड्स, रिलेटिव्स या फिर कोई भी बिगनर्स आपके यहाँ पे ब्यूटीफुल लेडी अभी अभी makeup करना सीख रहे हैं तो उनके साथ ये वाला वीडियो का लिंक ज़रूर शेयर करिएगा। रहती हूँ, अलविदा, फिर मिलेंगे कोई एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, नमस्कार।